Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव बताने जा रही हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, रिक्तिका किसे कहते हैं? उत्तर है, जब हम कणों को आपस में जोड़ते हैं तो उन कणों के बीच खाली जगह उपस्थित होता है, उसे रिक्तिका कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्तिका कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर है, रिक्तिका दो प्रकार के होते हैं। पहला चतुष्फलकीय, दूसरा अष्टफलकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चतुष्फलकीय रिक्तिका किसे कहते हैं? उत्तर है, चार कोनों को इस प्रकार व्यवस्थित करते हैं कि उनके बीच रिक्तिका उपस्थित होती है, उसे चतुष्फलकीय रिक्तिका कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टफलकीय रिक्तिका किसे कहते हैं? उत्तर है, छह कणों को इस प्रकार आपस में जोड़ते हैं कि उनके बीच रिक्तिका उपस्थित होती है, उसे अष्टफलकीय रिक्तिका कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस में दोष या अपूर्णता किसे कहते हैं? उत्तर है, ठोस में अवयवी कणों की व्यवस्था नियमित होती है, लेकिन आदर्श क्रिस्टल प्राप्त करना संभव नहीं होता है। क्रिस्टल में छोटा छोटा दोष होते हैं, जिसे ठोस में दोष या अपूर्णता कहते हैं। अर्थात आदर्श व्यवस्था में विचलन को अपूर्णता या दोष कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोष क्यों उत्पन्न होते हैं? उत्तर है, क्रिस्टल में दोष निम्नलिखित कारणों से उत्पन्न होते हैं। पहला, अवयवी कणों का अव्यवस्था के कारण। दूसरा, अपना निश्चित स्थान छोड़ने के कारण। तीसरा, अशुद्धि के कारण। चौथा, आयनों के गायब होने के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोष कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर है, दोष दो प्रकार के होते हैं। पहला बिंदु दोष, दूसरा रेखीय दोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदु दोष किसे कहते हैं? उत्तर है, अवयवी कणों के आदर्श व्यवस्था के कारण विचलन को बिंदु दोष कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखीय दोष किसे कहते हैं? उत्तर है, जालक बिंदुओं के सभी पंक्तियों में उत्पन्न दोष को रेखीय दोष कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांच अतिशीतित द्रव होते हैं क्यों? उत्तर है, कांच अतिशीतित द्रव होते हैं क्योंकि यह ठोस होते हुए भी इसमें द्रव का गुण होता है। यह द्रव के समान प्रवाहित होते हैं, जैसे मकान में लगे कांच ऊपर से पतला और नीचे से मोटा हो जाता है। इस तरीके से मैंने आपको केमिस्ट्री का सब्जेक्टिव कंप्लीट करा दी हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।